Hello friends, amazing Amita kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे kitchen में बन रही है गाजर की हलवा। तो gajar ka halwa बनाने के लिए हमने गाजर को ले लिया है और इसे पीलर की सहायता से पील कर लेंगे, छील लेंगे। आप आप चाहें तो चाकू से भी उसे हल्का सा छील सकते हैं। हमने छील लिया गाजर को और ऊपर से और पीछे से दोनों तरफ से हमने कट कर लिया। कट करके हम यहाँ पर घिस लेंगे। अगर आपको घिसना नहीं है तो आप इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके चॉपर में डालकर उसे फाइन चॉप कर सकते हैं। किसी भी फॉर्म में आप गाजर बनाएं, इस तरह से बनाने से बहुत टेस्टी लगता है हलवा। और ठंड में तो अक्सर ही हलवा बनता है कि हमने एकदम फाइन इसे घिस लिया है अच्छे से। इसे अब हम एक तरफ कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसमें हम दो चम्मच, दो बड़ा चम्मच हम घी डालेंगे। इसमें घी में बनाने से इसका स्वाद ही कुछ अलग आता है, बहुत टेस्टी लगता है स्वाद। उसमें हम गाजर जो हमने घिसा है, घिसे हुए गाजर को डाल लेंगे। डालकर इसे थोड़ा मीडियम फ्लेम पर, मीडियम से हाई फ्लेम पर इसे भून लेंगे ताकि जो हमारा गाजर का पानी है वो सूख जाए। हमें ज़्यादा इसे धीमे आंच पे शुरुआत में नहीं रखना है, हमें इसे मीडियम टू हाई फ्लेम में रख के इसे भून लेंगे अच्छे से। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe ज़रूर करें और एक कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये देखिए, हमने गाजर को भून लिया है अच्छे से, हमारा गाजर का पानी सूख गया है। हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे भूना है। ऐसे चला लेंगे अच्छे से। gajar ka halwa किसे नहीं पसंद होगा, gajar ka halwa सभी को पसंद आता है।
इसमें हम दो लीटर के करीब मैं दूध डाल रही हूँ। अगर आपके पास खोया खोआ है तो आप खोया भी डाल सकते हैं। मेरे पास दूध पड़ा हुआ था तो मैंने इसे दूध से बनाया है। दूध को इसमें सुखाऊंगी, साथ में इसे पकाऊंगी। देखिए दूध को डालकर हमने मिला लिया है और इसे हम मीडियम मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। इसके बीच बीच में हम चलाते भी रहेंगे। और इसे हमने सुखा लिया है दूध को साथ में। देखिए किस तरह से कितना प्यारा कलर आया है इसका। और आप इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी डाल दीजिए। जिसे ज़्यादा चीनी मीठा पसंद है वो थोड़ा और मीठा डाल सकते हैं। मुझे ज़्यादा मीठा नहीं पसंद है इसलिए मैं हाफ़ कप चीनी डालूँगी, इसमें ज़्यादा चीनी नहीं डालूँगी। हाफ़ कप चीनी डालकर इसे चला लेंगे। जो चीनी पानी छोड़ेगी तो उसे सुखा लेते हैं हम लोग। इसे लो फ्लेम पर ही सुखा लेंगे। देखिए हमारा जो चीनी था वो पानी छोड़ के सूख गई है। इसका कलर बहुत बढ़िया आया है, बहुत अच्छे से। इसमें तीन चार इलायची डाल देंगे, क्रश करके इलायची को डाल देंगे और इसे हम लोग ढक देंगे। फ्लेम को हम लोग ऑफ कर देंगे। फ्लेम को हमने कर दिया ऑफ और इसे हम हलवे को ढक देंगे। ढक के पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि जो हमारा इलायची है, इलायची का फ्लेवर सारे हलवे में फैल सके। देखिए इसे मैंने निकाल लिया है बाउल में और इसे garnish कर देंगे। आपको, आपके पास जो भी dry fruits हैं उससे आप garnish कर सकते हैं इसकी।
अगर आपको हमारी ये वीडियोस अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe ज़रूर करें।